Hello and welcome to skill I Q. Skill I Q में आपका स्वागत है। तो हम लोग अपनी Static GK में लगातार आगे बढ़ रहे हैं और आपका सपोर्ट मुझे कम दिख रहा है, बट हम जो है अपनी जॉब को अच्छे तरीके से निभाने की कोशिश ज़रूर कर रहे हैं। हम लोग छः वीडियोस अपलोड कर चुके हैं जिसमें हम भारत की नदियाँ, प्रमुख त्यौहार, लोक नृत्य, प्रसिद्ध कलाकार, वन्य जीव अभ्यारण्य, भारत के बांध, इन सब चीज़ों को डिस्कस कर चुके हैं। सेवन्थ जो चैप्टर है ना वो माउंटेन से है और मुझे यहाँ पे लग रहा था जो यहाँ पे पॉइंट्स दिए गए हैं वन लाइनर फॉर्म में उनको एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता विदाउट मैप और वाइट बोर्ड या जो भी डिजिटल बोर्ड, लेकिन हम लोग क्या कर रहे हैं वन लाइनर्स फॉर्म में कर रहे हैं। तो उस हिसाब से मैंने सोचा कि एक मैप मैं आपके सामने जो है प्रेजेंट कर दूं, उसमें से जो है आप लोग थोड़ा सा बाद में डिटेलिंग कर लेंगे, जैसे ही आपको पीडीएफ मिलेगा, ठीक है, उससे आप लोग कर लोगे। ओके, एक तो ये चीज़ है। दूसरी चीज़ क्या है, थोड़ा सा शुरुआत में मैं आपको बता दूंगा, इसमें सबसे इम्पोर्टेंट जो माउंटेन्स का जो ये हमारा है ना, इसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है, इसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है हमारा हिमालय, ठीक है। उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। उसके बारे में आपको बता के फिर हम लोग क्या करेंगे, अपना जो, जो हमारा क्विक रिकैप जो एक लेते हैं ना हम लोग, जिस तरीके से आपने पिछले छः वीडियोस देखे, तो वो सेम प्रोसेस जो है उसी तरीके से अपनाया जाएगा। अब जो ये टॉपिक है ना माउंटेन्स, इसने तो लिख दिया माउंटेन्स और सीधी सीधी इसने चीज़ें लिख दी, लेकिन हम ऐसा नहीं कर सकते और सीधा सीधा ये इस तरीके से होगा भी नहीं, ऑनेस्टली स्पीकिंग कि इस तरीके से होगा भी नहीं, बट कुछ ना कुछ जो बातें हैं ना एकदम से कही हुई शायद सिरे चढ़ जाती हैं, तो इसलिए इम्पोर्टेंट है कि वन लाइनर फॉर्म में क्विक रिकैप इसी चीज़ को बोलते हैं। ओके, तो यहाँ पे सबसे पहले टॉपिक है ये ज्योग्राफी का हमारा, और इसमें हम लोग क्या करते हैं, भारत का, भारत का जो भौगोलिक स्वरूप है ना उसके तहत हम इस टॉपिक को पढ़ते हैं और उसके अनुसार हम भारत का जो भौगोलिक जो सिस्टम है, भारत का भौगोलिक संरचना या रचना या धरातल के हिसाब से हम क्या करते हैं, भारत को पांच भागों में बांटते हैं। कितने भागों में बांटते हैं? पांच भागों में बांटते हैं। और इन भागों को क्या-क्या कहते हैं? सबसे पहला जो भाग है ना, सबसे पहला भाग है उत्तरी पर्वतीय मैदान, उत्तरी पर, पर्वतीय मैदान, ठीक है, इसमें उत्तरी पर्वतीय मैदान हो गए। दूसरे नंबर पे हमारी क्या चीज़ आती है, विशाल मैदान। विशाल मैदान मतलब बड़े-बड़े मैदान, ठीक है, समतल धरती की बात की जाती है। तीसरे नंबर पे आते हैं प्रायद्वीपीय पठार, ठीक है, प्राय द्वीपीय पठार। चौथे नंबर पे हमारा क्या आता है? चौथे नंबर पे हमारा आता है मरुस्थलीय प्रदेश, क्योंकि हमारे देश में मरुस्थल भी पाए जाते हैं, सब तरीके की चीज़ें पाई जाती हैं। पांचवा और अंतिम जो भाग है हमारा, समुद्र तट भी लगता है हमारा, तो यहाँ पे समुद्र तटीय, समुद्र तटीय मै, मैदान नहीं होते, सम, हाँ सॉरी, समुद्र तटीय मैदान भी बोल सकते हो, ठीक है। तो ये लिखा जैसा गया, मैं जिस भी तरीके की वही रिसोर्सेज है हमारे पास उसी को यूज़ करेंगे अब तो देखो, ठीक है। तो ये पांच भाग हैं, इन पांच भागों में भारत का जो धरातलीय स्वरूप है और भौगोलिक जो स्वरूप है उसके अनुसार जो है इसके अनुसार बांटा जाता है भारत को, ठीक है। उसमें भी अगर हम बात करें इस चैप्टर में क्या आने वाला है माउंटेन्स में, खासकर यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे हम एक ही चीज़ की बात करेंगे जो हमारा एक था ना, कौन से नंबर पे बताया था मैंने आपको, ये मुझे ध्यान में नहीं है, शायद पहले ही नंबर पे बताया हो, उत्तरी पर्वतीय मैदान, पर्वतीय मैदान, ठीक है। उत्तरी पर्वतीय मैदानों को हम लोग किस कितने प्रकार से बांटते हैं? चार प्रकार से बांटते हैं। इसमें सबसे पहला क्या है? इसमें सबसे पहला क्षेत्र आता है ट्रांस हिमालय क्षेत्र, ट्रांस हिमालय क्षेत्र, ठीक है। इस ट्रांस हिमालय क्षेत्र को हम लोग इसके अंतर्गत, अब ये ट्रांस हिमालय क्षेत्र काफ़ी बड़ा है, इसमें क्या आती हैं, अलग-अलग पर्वत श्रेणियाँ आती हैं। क्या आती हैं? पर्वत श्रेणियाँ। इसमें सबसे इम्पोर्टेंट पर्वत श्रेणियाँ कौन-कौन सी हैं? जैसे कि काराकोरम हो गया, लद्दाख हो गया, ठीक है, जास्कर हो गया, इस तरीके की पर्वत श्रेणियाँ आती हैं, ठीक है। इसमें जो है काराकोरम जो हमारी पर्वत श्रेणी है, इसमें एक ऊंची चोटी है जिसका नाम क्या है, के टू, के टू। इसको गॉडविन ऑस्टिन भी बोलते हैं, पूरा मैं लिख नहीं पाऊंगा यहाँ पे, उसके लिए सॉरी है। गॉडविन ऑस्टिन इसको के टू को बोलते हैं। इसकी हाइट है छियासी सौ ग्यारह मीटर, ठीक है, eight thousand six hundred eleven metre, ठीक है। तो इस, इसकी ये इतनी हाइट है इसकी, काराकोरम की सर्वोच्च चोटी है, काराकोरम पर्वत श्रेणी है, ट्रांस हिमालय के अंतर्गत आती है, ठीक है। और ये जो है भारत की सबसे ऊंची चोटी है और विश्व की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। पहली आपको पता है कौन सी है, ठीक है, कमेंट बॉक्स में भी लिख दो जब तक पहली चोटी कौन सी है विश्व की सबसे ऊंची, ठीक है। फिर यहाँ पे आ, बात, ये बात कंप्लीट होगी। उसके बाद दूसरे नंबर पे क्या आता है, दूसरे नंबर पे इसमें आता है हिमाद्री या फिर वृद्ध, हिमाद्री या फिर वृद्ध वृद्ध हिमालय, ठीक है, ये दूसरे नंबर पे आता है, ठीक है। इसकी जो है श्रेणियां हैं, इसकी भी श्रेणियां हैं। ये हिमालय की सबसे ऊंची श्रेणी है। हिमालय की सबसे ऊंची श्रेणी चारों में से कौन सी है? हिमाद्री या फिर वृद्ध हिमालय। अब ये सबसे ऊंची श्रेणी है तो इसका मतलब विश्व की सबसे ऊंची चोटी जो कि माउंट एवरेस्ट है वो भी इसी के अंतर्गत आती होगी। तो इसका मतलब सर ये नेपाल से गुजरती है? जी हाँ बिल्कुल ये नेपाल से गुजरती है, ठीक है। इसकी औसत ऊंचाई की अगर बात करोगे तो ये 6000 मीटर औसत ऊंचाई है इसकी, ठीक है। विश्व की सबसे ऊंची चोटी भी यहाँ पे आती है, हिमाद्री या फिर वृद्ध हिमालय के अंतर्गत आती है। और जो नेपाल में जो ये है माउंट एवरेस्ट है, इसकी हाइट मुझे आप कमेंट बॉक्स में लिख के बता ही दोगे, ठीक है। और इसमें और कौन-कौन से जो है इसमें चोटियाँ आपको देखने को मिलती हैं ये मुझे लिख के बतानी पड़ेंगी। एक तो है कंचनजंगा, कंचनजंगा, ठीक है, एक तो ये है कंचनजंगा, एक यहाँ पे नंगा पर्वत, नंगा पर्वत, ठीक है, लिखते रहना ये साथ के साथ, ठीक है। नंदा देवी, ये तो है इम्पोर्टेंट, तीनों की तीन, कंचनजंगा, नंगा पर्वत और नंदा देवी। एक और है इसमें इम्पोर्टेंट, नामचा बरवा, ठीक है, ये भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है, नामचा बरवा ये है। ये महत्वपूर्ण जो है ऊंची चोटियां हैं इस जो है श्रेणी की, ठीक है। वृद्ध हिमालय या फिर हिमाद्री जो हमारी पर्वत श्रेणी है दूसरे टाइप की, ये सबसे इम्पोर्टेंट और ऊंची चोटियां हैं। फिर यहाँ पे अगर नेपाल के माउंट एवरेस्ट की बात चल रही थी यहाँ पे, ठीक है, माउंट एवरेस्ट की बात चल रही थी यहाँ पे, माउंट एवरेस्ट जो कि विश्व की सबसे ऊंची चोटी है, इसको तिब्बती, तिब्बतियन लैंग्वेज में इसको क्या बोलते हैं? इसको तिब्बतियन लैंग्वेज में बोलते हैं चोमोलुंगमा, चोमोलुंगमा, ठीक है, ये तिब्बतियन लैंग्वेज में बोलते हैं। इसका मतलब क्या होता है? पर्वतों की रानी, ठीक है, पर्वतों की रानी। और नेपाल में इसको क्या बोलते हैं? नेपाल में इसको आपको पता होगा सागर माथा बोलते हैं, ठीक है, सागर माथा बोलते हैं इसको नेपाल में, ठीक है। ये इम्पोर्टेंट चीज़ थी। उसके बाद हमारी तीसरी जो है महत्वपूर्ण क्या बोलते हैं उसको, पर्वत श्रेणी आती है, जिसको हिमाचल श्रेणी, ठीक है, हिमाचल श्रेणी, या फिर दूसरा नाम इसका लघु हिमालय, या फिर तीसरा नाम इसका मध्य हिमालय भी इसको हम बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको कौन-कौन सी जो है आ, क्या बोलते हैं उनको श्रेणियाँ देखने को मिलती है। एक तो देखने को मिलती है, सारे ही इरेज करने पड़ेंगे, पीर पंजाल, ठीक है, एक तो देखने को मिलती है हमें यहाँ पे श्रेणी पीर पंजाल, धौलाधार, धौलाधार, ठीक है। और कौन सी देखने को मिलती है? मसूरी, ठीक है, मसूरी। और कौन सी देखने को मिलती है? नागटीबा, नागटीबा। वीडियो लंबा हो जाए लेकिन मैं क्या करूं भाई, ये बताना ज़रूरी था। और एक और देखने को मिलती है इसमें महाभारत। सर ये भी एक पर्वत श्रेणी है। जी हाँ बिल्कुल, ये पर्वत श्रेणियाँ हैं किसकी? हिमाचल लघु या मध्य हिमालय की जो जो एक ये एक ज्योग्राफिकल जो वो दिया गया है ना, पर्वतीय जो क्षेत्र हैं उनके अंतर्गत ये उसकी श्रेणियां हैं पांचों की पांच, ठीक है। तो बस इतना ही काफ़ी है इसके लिए, ठीक है। इसमें आपको जो है कश्मीर घाटी, लाहौल स्पीति, कुल्लू, कांगड़ा, ये सब जो है घाटियाँ यहाँ पे आपको देखने को मिलती है। एक नवीनतम है इसकी जो नवीनतम बोलते हैं इसको, या फिर आप इसको बोलते हैं शिवालिक, शिवालिक या फिर नवीनतम, ठीक है। या फिर एक नाम और लेते हैं इसका, बाह्य हिमालय, बाह्य हिमालय, ठीक है। ये चौथा टाइप का टाइप है इसका। और ये जो हिमालय का नवीनतम भाग है, क्योंकि नवीनतम इसको बोलते हैं, ठीक है। इसमें शिवालिक और लघु हिमालय के बीच में, शिवालिक और लघु हिमालय के बीच में कुछ क्षेत्र आते हैं, जिनके अगर आप इनको पश्चिम में कहोगे तो इस तरफ अगर कहोगे तो आपको दून नाम के जो है क्या बोलते हैं, नगर देखने को मिलेंगे, ठीक है। और अगर आप पूर्व की तरफ की बात करोगे तो आपको द्वार जो है नगर आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। दून में सबसे जो है बेहतर और जो नामचीन जो क्षेत्र है वो आपका देहरादून देखने को मिलता है, ठीक है। एक कोटली दून नाम का क्षेत्र भी है, एक पाटली दून नाम का क्षेत्र भी है। कोटली दून और पाटली दून को इतना ज़्यादा जो है जाना नहीं जाता है, लेकिन देहरादून को जो है ज़्यादातर जाना जाता है। उसके बाद पूर्व के द्वार में अगर कहें तो इसमें हरिद्वार को सबसे ज़्यादा जो है जाना जाता है। एक कोट द्वार नाम का भी जो है यहाँ पे आपको जगह देखने को मिलती है, बट ये इतना फेमस नहीं है, ये जो है काफ़ी फेमस यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, ठीक है। बस इतना ही मुझे आपको जो है इनसे संबंधित बताना था। और अब जो है आपको मैं कुछ मैप से संबंधित कुछ चीज़ें जो है बता देता हूँ। मैंने आपके लिए मैप जो रखा है ना वो ये रखा है, ठीक है। देखो यहाँ पे इसमें बताया हुआ है कि ये नंगा पर्वत है, इसकी हाइट कितनी है, ठीक है। ये हिंदू कुश श्रेणी है, ये श्रेणियाँ होती हैं पर्वतों की, ठीक है।
तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है गॉडविन ऑस्टिन, जो ये चोटी है, ठीक है, ये पामीर गांठ होती है, ठीक है, ये के टू है जिसकी चोटी, ये चोटी है आपकी के टू की, ठीक है, गॉडविन ऑस्टिन या के टू छियासी सौ ग्यारह मीटर है ना। तो इसमें है ना बड़े अच्छे तरीके से मुझे लगता है कि बड़े अच्छे तरीके से यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। ये सांगपो नदी है जिसका दूसरा नाम ब्रह्मपुत्र है, क्या बता देना मुझे, ब्रह्मपुत्र है क्या क्या है, ठीक है। इस तरीके से जो है ये दिया हुआ है, आप इसको जूम करके भी देख सकते हो, बड़े अच्छे तरीके से ये जो है इन्होंने बताया हुआ है। और यहाँ पे ये इंडिकेशंस हैं, इनको भी बड़े अच्छे तरीके से समझ सकते हो। दूसरा यहाँ पे इंडिकेशंस के अलावा जो ये लिखे हुए हैं ना, ये जो डॉट करके है, ये नदियाँ हैं सारी, चेनाब, झेलम, रावी, है ना, जो ये पाकिस्तान की तरफ निकल जाती हैं, तो ये चीज़ें भी दी हुई हैं। और इसमें जो है हिमालय के जो ये पार्ट्स मैंने बताया ना, वृद्ध बाह्य हिमालय, इस तरीके से ये सारी चीज़ें भी इसने बताई हुई है। देखो ये मध्य हिमालय है, ठीक है, इस तरीके से। तो ये ऐसे इस तरीके से ये रेंज फैली हुई है कुछ, ठीक है ना, कुछ इस तरीके से ये रेंज आती हैं, हिमालय की जो रेंज आती हैं, ठीक है, कुछ इस तरीके से हैं, कुछ ऐसे भी हैं, कुछ उधर भी निकल जाती हैं, तो इस तरीके से हैं। और फिर यहाँ पे आपको नीचे भी आपको पहाड़ियाँ देखने को मिलती है, नीलगिरी की पहाड़ियाँ होगी इस तरीके से। तो ये सब चीज़ें तमिलनाडु के अंदर है ना, तो ये सब चीज़ें भी आपको देखने को मिल जाती है इसमें ईजीली। अब मैं आपको एक चीज़ पहले ही पढ़ा देता हूँ, हिमालय के ऊंचे शिखर आपको बता देता हूँ। यहाँ पे देखो माउंट एवरेस्ट की बात करोगे तो आठ हज़ार आठ सौ, आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस, कभी इसको आठ हज़ार आठ सौ पचास भी दे देते हैं, तो इस बात का ध्यान रखना होगा, ठीक है। ये नेपाल के अंदर पड़ती है के टू या फिर गॉडविन ऑस्टिन, ये पी ओ के के अंदर पड़ती है, पा, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, भारत के अंदर छियासी सौ ग्यारह मीटर गॉडविन ऑस्टिन और के टू नाम है इसका। कंचनजंगा भारत और नेपाल की सीमा पे है, पिचासी सौ छियासी मीटर इसकी हाइट है। मकालू नेपाल में पड़ती है, चौरासी सौ जो है इक्यासी। जो हिमालय की जो चोटियां हैं ना, लगभग आठ हज़ार अबव या अराउंड आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। धौलागिरी ये नेपाल में पड़ती है, इक्यासी सौ सतासठ मीटर। नंगा पर्वत आपको देखने को मिलेगी भारत में, ठीक है, इक्यासी सौ छब्बीस मीटर। अन्नपूर्णा नेपाल में आठ हज़ार इक्यानवे मीटर, ठीक है, ये डिक्लाइन वे में है। नंदा देवी भारत में अठहत्तर सौ सोलह मीटर। कामेत भारत में सतहत्तर सौ छप्पन मीटर। नामचा बरवा तिब्बत चीन के अंदर जो है सतासठ सतहत्तर सौ बयासी मीटर। गुरुला मन मंधाता ये तिब्बत चीन के अंदर सत्तास सतहत्तर सौ अट्ठाईस मीटर जो है इसकी हाइट आपको देखने को मिलती है, ठीक है। तो अभी हम देखो चौदह मिनट पंद्रह मिनट के आसपास तो हमें इसके एक तरीके से इंट्रोडक्शन में लग गए। अब हम इनको स्पीड में देखेंगे अपने जो ये वन लाइनर फॉर्म जो दी हुई है, ठीक है। तो देखते हैं अभी। अब आप आइडिया लगाते रहना, देखते रहना, मार्क करना, ठीक है। डाउनलोड करना हो अलग से मैं टेलीग्राम ग्रुप पे भी इस मैप को मैं डाल दूंगा, ठीक है। फेसबुक पेज पे भी मैं शेयर कर दूंगा इसको, वहाँ से भी आप लोग डाउनलोड डाल, डाल सकते हो, मतलब देख सकते हो, ठीक है। फेसबुक पेज और टेलीग्राम जो है वो आपको स्किल आईक्यू के नाम से देखने को मिलेगा, ठीक है। किसके नाम से देखने को मिलेगा? स्किल आईक्यू, ठीक है। ये फेसबुक, बाकी सब सोशल मीडिया पे हम इसी नाम से हैं। ये शिक्षा और अध्ययन आपको सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे यूट्यूब पे देखने को मिलेगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं जिसका आप वेट कर रहे थे। कौन सी पर्वत श्रृंखला ठंडी साइबेरियाई हवाओं को भारत में प्रवेश करने से रोकती है? तो ये हिमालय जो श्रृंखला है वो साइबेरियन जो हवाएं हैं जो हमारे देश में प्रवेश करती हैं और वो ठंडी होती हैं, उनको आने से यहाँ पे रोकती हैं। शेवराई पहाड़ियाँ, अब देखो इसकी डिटेलिंग में जाएंगे, कहाँ से आती हैं, कैसे आती हैं, अब वो पॉसिबल ही नहीं है बिना मैप के, है ना, नहीं है ना, तो इसलिए यहाँ पे क्विक रिकैप, रिकैप मैं इसको कहूँगा। शेवराई पहाड़ियाँ और जवादी पहाड़ियाँ घाट के दक्षिण पूर्व पर स्थित हैं, पूर्वी घाट के दक्षिण पूर्व पर स्थित हैं। मेघालय की किन पहाड़ियों में सबसे अधिक वर्षा होती है? तो खासी पहाड़ियों में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है। अब आप इस चीज़ को ऐसे भी रिलेट कर सकते हो, थोड़ा सा ध्यान रखने की, जो बिल्कुल भी नहीं पड़ा, खासी पहाड़ियाँ जो है वो मेघालय में देखने को मिलती हैं। ये नहीं है कि और किसी स्टेट में देखने को मिलती नहीं है, ठीक है। और खासी जो पहाड़ियाँ हैं वहाँ पे खासी जनजाति भी पाई जाती है। तो इस तरीके से चीज़ें रिलेट करनी पड़ेंगी। अंडमार, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? Sandal peak. भीतरी हिमालय की औसत ऊंचाई कितनी है? 6000 मीटर। पश्चिमी घाटों को स्थानीय रूप से स्थानीय रूप से महाराष्ट्र में किस नाम से जाना जाता है? सह्याद्री के नाम से जाना जाता है। ग्रेट हिमालयन रेंज, इसकी अनुमानित लंबाई जिसके केंद्रीय अक्षीय रेंज के रूप में भी जिसको जाना जाता है, पूर्व से पश्चिम तक कितने किलोमीटर है? 2500 किलोमीटर है। ग्रेट हिमालयन रेंज की लंबाई पूर्व से पश्चिम तक 2500 किलोमीटर है। किसके उत्तरी भाग को सह्याद्री के नाम से जाना जाता है? पश्चिमी घाट के उत्तरी भाग को सह्याद्री के नाम से जाना जाता है। उसके बाद क्या है? धूपगढ़ चोटी भारत के किस राज्य की सबसे ऊंची चोटी है? मध्य प्रदेश की। कलसुबाई चोटी किस भारतीय राज्य में स्थित है? महाराष्ट्र में है। तमिलनाडु की सबसे ऊंची चोटी डोडा बेटा, ठीक है। उसके बाद हिमालय की कंचनजंगा चोटी की ऊंचाई कितनी है? पिचासी सौ अट्ठानवे मीटर। भारत में शिवालिक पर्वत श्रृंखला के सभी दूनों में सबसे बड़ा दून कौन सा है? देहरादून। अब यहाँ पे एक जाना पहचाना सा क्वेश्चन आपको लगा होगा उस डिटेलिंग के बाद, है ना, तो ऐसा ही होता है जब हमने डिटेलिंग में पढ़ रखा है और जब हम इनका क्विक रिकैप करते हैं तो ये बेस्ट रिवीजन एक तरीके से होता है। और इससे संबंधित अब जब मैंने देहरादून बोला और शिवालिक पर्वत श्रृंखला बोला तो आ, वो दूसरी श्रृंखला भी आपको ध्यान में आई होगी, दून में दूसरा दून भी आपको याद आया होगा, है ना। तो इस तरीके से होती हैं चीज़ें। भारत की सबसे ऊंची चोटी कंचनजंगा, इसकी हाइट कितनी है कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ। झारखंड की सबसे ऊंची चोटी पारसनाथ, इसकी हाइट कितनी है कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ। धीनोधर पहाड़ियाँ किस भारतीय राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में पाई जाती हैं? ये केंद्र शासित प्रदेश में नहीं पाई जाती, ये राज्य में पाई जाती हैं, जिसका नाम क्या है? गुजरात है, गुजरात में पाई जाती हैं। अचलगढ़ किस राज्य की तीसरी सबसे ऊंची पहाड़ी है? राजस्थान। और राजस्थान की अगर मैं सबसे ऊंची पहाड़ी की बात करूं तो कौन सी है? कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ। अरावली पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? गुरु शिखर। इसकी ऊंचाई अभी अभी हमने डिस्कस की थी। अरावली पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी की ऊंचाई कितनी है? और सबसे पहले बात तो ये बतानी है कि ऊंची चोटी कौन सी है, ये तो मैंने गलत ही पूछ लिया ना। सतहत्तर सौ बाईस दोनों ही क्वेश्चंस जो है साथ में ही लिखे हुए थे, गलत पूछ लिए थे आपसे। देवमाली किस राज्य की सबसे ऊंची चोटी है? ये ओडिशा की सबसे ऊंची चोटी है देवमाली। आ, कौन सा पर्वत धौली गंगा के निकट स्थित है? ये नंदा देवी के निकट स्थित है। आ, कौन सा पर्वत भारत और नेपाल के बीच में है? कंचनजंगा। अन्नपूर्णा चोटी किस हिमालय क्षेत्र से संबंधित है? ये नेपाल से संबंधित है, है ना। शत्रुंजय पहाड़ी किस राज्य में स्थित है? गुजरात में स्थित है। कुमाऊं हिमालय किन दो पहाड़ियों के बीच में स्थित है? सतलुज और काली। इन दोनों के बीच में हमारी जो है कुमाऊं हिमालय जो है इन दोनों नदियों के बीच में स्थित है, सतलुज नदी और काली नदी के बीच में। सतलुज और काली नदी के बीच में कुमाऊं हिमालय जो है, है और ये हिमालय के हिस्से को हम कुमाऊं हिमालय कहते हैं। ये सेम क्वेश्चन रिपीट कर लिया इसने। माउंट आबू हिल स्टेशन किस पर्वत श्रेणी में आता है? ये अरावली पर्वत श्रेणी में आता है, ठीक है। सतपुड़ा पर्वतीय पर्यटन स्थल ये मध्य प्रदेश में पड़ता है, सतपुड़ा मध्य प्रदेश, ठीक है। किस राज्य में आबोर पहाड़ियाँ हैं? ये अरुणाचल प्रदेश के अंदर आबोर पहाड़ियाँ हैं। ये सारी उस मैप के डिटेलिंग में मिल जाएंगे आपको सारी की सारी, ठीक है। किस हिल स्टेशन को सतपुड़ा की रानी के नाम से जाना जाता है? पंचमढ़ी को। और ये कहाँ पे हैं बता दो मुझे, मध्य प्रदेश में होंगी शायद, ठीक है। बताना मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के, कन्फर्म हूँ कि नहीं हूँ। मध्य प्रदेश कह रहा हूँ, मेरा ऑप्शन मध्य प्रदेश है, एक ही है। हिमालय पर्वत की सुदूर उत्तरी पर्वतमाला को किस नाम से जाना जाता है? महाहिमालय के नाम से जाना जाता है उत्तरी पर्वतमाला को, ठीक है। पालकोंडा की पहाड़ियाँ किस राज्य में है? ये आंध्र प्रदेश के अंदर है। तिलवाड़ा और जरगा पर्वत चोटियाँ किस राज्य में है? ये जो है आपको राजस्थान में देखने को मिलेंगी। दार्जिलिंग हिमालय के किस भाग में है? ये लघु हिमालय जो है भाग में पड़ता है दार्जिलिंग।
उसके बाद है किस श्रेणी को ऊपरी एशिया की रीढ़ के रूप में जाना जाता है? काराकोरम श्रेणी को, ठीक है। काराकोरम श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी का नाम बताओ मुझे क्या है? काराकोरम श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी का नाम बताओ और उसकी हाइट बताओ कितनी है। अरुणाचल प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी कांगटो है। हिमालय की सबसे बाहरी परत कौन सी है? शिवालिक पर्वत श्रेणी हिमालय की सबसे बाहरी परत है। हिमालय की तीसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? माउंट कंचनजंगा हिमालय की तीसरी सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है। देखो पहली क्या होगी, चलो पहली और दूसरी आप ही बता दो मुझे कमेंट बॉक्स में। दूसरी के टू है क्या, और पहली माउंट एवरेस्ट है, और तीसरी माउंट कंचनजंगा है। तो ऐसे है। माउंट गॉडविन ऑस्टिन को के टू पर्वत के नाम से भी जाना जाता है और इसकी ऊंचाई कितनी है? छियासी सौ ग्यारह। ये तो मेरे ख्याल से अच्छे तरीके से याद हो गया होगा। कार्बी आंगलोंग पहाड़ियाँ कहाँ पे हैं? आंगलोंग ये असम में मिलेंगे इस तरीके के नाम आपको, ठीक है। पिद्रुत पिद्रुत पिद्रुतलागल पिद्रुतलागल कहाँ की सबसे ऊंची चोटी है? ये श्रीलंका की सबसे ऊंची चोटी है। कौन सा पश्चिमी घाट का सर्वोच्च शिखर है? अनाईमुड़ी। पश्चिमी घाट में आ गए हम लोग। यहाँ पे जो है इसका क्या बोलते हैं, इसका क्या बोलते हैं यार, हिमालय का थोड़ा सा कम रोल बनता है। सागरमाथा नेपाली नाम है किसका? माउंट एवरेस्ट का। और उसको तिब्बतियन लैंग्वेज में क्या कहते हैं फिर, ठीक है, ये नेपाली नाम होगा, हाँ नेपाली नाम में माउंट एवरेस्ट कहते हैं, तो तिब्बतियन लैंग्वेज में क्या कहते हैं? पर्वतों की रानी नाम बताया था, वो क्या नाम था? दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी अनाईमुड़ी, इसकी हाइट बता सकते हो? बताओ ज़रूर। हिमालय की दूसरी सबसे ऊंची चोटी भाई बता दिया, गॉडविन ऑस्टिन या फिर के टू। हिमालय पर्वत श्रृंखला कितने भाग कि, भारत के कितने राज्यों में है? ग्यारह। ये कमेंट बॉक्स में आपने बताना है कि सर हिमालय जो पर्वत श्रृंखला है वो इन ग्यारह राज्यों में है, नंबर वाइज बताना है आपने, ठीक है। एक दो तीन चार या सीधे नाम लिख दो कॉमे लगा के, ठीक है। अब यहाँ पे आती हैं गारो, खासी और जयंतिया, ये पहाड़ियाँ भी हैं, जनजातियाँ भी हैं, कहाँ की हैं? मेघालय की हैं। भारत का सबसे नया पर्वत हिमालय, ठीक है। उसके बाद कौन सा पर्वत भारत में लद्दाख के सियाचिन क्षेत्र के पास स्थित है? ये के टू पर्वत है, के टू। सोल्टेरो कांगड़ी चोटी किस सीमा पर स्थित है? भारत पाकिस्तान की सीमा पर स्थित है सोल्टेरो कांगड़ी चोटी। दोडा बेटा पर्वत श्रृंखला ये तमिलनाडु के अंदर है और नीलगिरी की पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी जो है आपको देखने को मिलेगी। नीलगिरी जो है सबसे ऊंची चोटी है तमिलनाडु की, ठीक है। दोडा बेटा जो है यहाँ पे पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी है नीलगिरी की, नीलगिरी की, ठीक है।
नीलगिरी पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी दोडा बेटा है, जो कि तमिलनाडु में पड़ती है, ऐसे बोलना चाह रहा था मैं। ओके, बार बार रिवीजन करेंगे ना तो हम लोग कंफ्यूज नहीं होंगे। हिंदू कुश पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है तिरीच मीर। क्या है? तिरीच मीर। हिमालय में धौलाधार, धौलाधार पर्वतमाला किसका एक भाग है? ये मध्य हिमालय का भाग है। हिमालय हिमाद्री के सुदूर उत्तरी भाग की औसत ऊंचाई लगभग कितने मीटर है? लगभग आपको 6000 मीटर आपको उसकी औसत ऊंचाई, औसत नहीं लगभग, हाँ औसत ही बोल सकते हो, औसत तो नहीं कहोगे, अप्रोक्स कहोगे। औसत और अप्रोक्स में थोड़ा सा डिफरेंस होता है। हिमालय की ऊंची पर्वतमालाओं में घास के विशाल मैदान को क्या कहा जाता है? बुग्याल। ठीक है, बुग्याल। एक वर्ड है मर्ग, ठीक है, मर्ग, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब बताओ मुझे क्या होता है, ठीक है। ओके, कंचनजंगा भारत के किस राज्य की सबसे ऊंची चोटी है? सिक्किम में है ये कंचनजंगा। हाँ, मैंने ये नहीं बताया कौन से स्टेट में है। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई करने के लिए पर्वतारोहियों को कहाँ जाना पड़ता है? ये बताने का क्वेश्चन है ही नहीं कहाँ जाना पड़ता है, मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस में से एक है। किस पहाड़ी को ब्लू माउंटेन के रूप में जाना जाता है? फोंगपुई को ब्लू माउंटेन के रूप में जाना जाता है। टैगोर पहाड़ियाँ झारखंड के किस ज़िले में है? रांची में है, रांची में। नर्मदा और ताप्ती, पहली बात तो ये नदियाँ हैं, इनके बीच में कौन सी पर्वत श्रेणी स्थित है? सतपुड़ा पर्वत श्रेणी, ठीक है। सतपुड़ा पर्वत श्रेणी जो है इन दोनों नदियों के बीच में स्थित है, ठीक है। अराका, अराकान योमा, ये हिमालय पर्वत की एक श्रेणी है, ये म्यांमार में है। कहाँ पे है? म्यांमार में है अराकायन योमा। अराकान योमा ये हिमालय पर्वत की एक श्रेणी है, ये कहाँ पे पड़ती है? ये म्यांमार में पड़ती है। नंदा देवी चोटी किस राज्य में है? ये हमारे उत्तराखंड राज्य में है। काराकोरम पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी, भाई बोल बोल के थक गए हम लोग, मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस में से एक है और आज का सबसे बेस्ट क्वेश्चन जो आपको सबसे पहले याद हो गया होगा। माउंट आबू कौन सी पर्वत श्रृंखला पर स्थित है? अरावली पर्वत श्रृंखला पर स्थित है। शिलोंग किन पहाड़ियों पर स्थित है? खासी पहाड़ियों पर स्थित है। तो राज्य भी बता दो, शिलोंग। ओके, उसके बाद उत्तरी अंडमान के उच्चतम बिंदु 732 मीटर पर स्थित एक चोटी है, उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं सैंडल पीक। उत्तरी अंडमान के उच्चतम बिंदु है जिस, जो कितने मीटर हाइट है जिसकी? 732 मीटर, ठीक है। इस पे एक चोटी है जिसका नाम है सैंडल पीक। महाराष्ट्र की सबसे ऊंची चोटी कलसुबाई शिखर महाराष्ट्र की सबसे ऊंची चोटी है। सह्याद्री पर्वतमाला भारत के किस राज्य से लेकर सुदूर दक्षिण भारत कन्याकुमारी तक फैली हुई है? गुजरात। ये गुजरात से लेके यहाँ पे हमारे पश्चिम गुजरात से लेके और ये हमारे साउथ में जो है कन्याकुमारी तक फैली हुई है। वो जो नीचे मैंने निशान लगाया था उसमें आप जो है पढ़ोगे सह्याद्री पर्वतमाला को, ठीक है। उसके बाद केरल में स्थित सर्वोच्च पर्वत जो चोटी है उसका नाम है अनाईमुड़ी। इसकी हाइट बता सकते हो? बता देना। अरावली पर्वतमाला का उच्चतम बिंदु है गुरु शिखर। कितना क्या, क्या है गुरु शिखर? भाई ये तो सबसे रिपीटेड क्वेश्चंस में से एक है। आरआरबी एनटीपीसी, फिर RRB ALP, JE, Allahabad high court, CHSL, NTPC फिर से, फिर आपको देखने को मिला ये यूपीएसएससी, यूपी, यूपीएसएससी, ठीक है, और पीईटी, इसमें देखने को ये मिला है क्वेश्चन। माउंट सिनियोअल्चू, माउंट सिनियोलचू भारत के किस राज्य में स्थित है? ये सिक्किम में है। गुरु शिखर भारत के राजस्थान राज्य में है। किस पर्वतीय स्थान की ऊंचाई समुद्र तल से सबसे अधिक है? ऊटी की। और मुझे बता सकते हो ऊटी जो है किस जो है राज्य में हमारा पड़ता है? ठीक है, तो बताओ मुझे ऊटी किस राज्य में पड़ता है, ठीक है। अब दक्षिण भारत में स्थित कौन सी पहाड़ियों की चोटी का नाम दोडा बेटा है? नीलगिरी, तमिलनाडु। धौलाधार, धौलाधर या धौलाधार भी बोल देते हैं इसको। ये श्रृंखला कौन सी हिमालय श्रेणी का हिस्सा है? ये लघु हिमालय श्रेणी का हिस्सा है। किस पर्वतीय, किस भारतीय पर्वतीय चोटी की ऊंचाई सबसे कम है? ये मुकुट पर्वत की है। और ये कौन से यूनियन टेरिटरी या फिर स्टेट में पड़ती है? मुकुट, मुकुट से ही समझ जाना चाहिए कहाँ पे पड़ती है, ठीक है। सतपुड़ा जो श्रेणी है उसकी सबसे ऊंची चोटी है धूपगढ़। कौन सी है? धूपगढ़। कैलाश पर्वत किस क्षेत्र में है? तिब्बत में। पूर्वी भारत के पहाड़ी पट्टी मेघालय का मूल रूप से, मेघालय मूल रूप से किसका हिस्सा है? ये असम का हिस्सा है। पूर्वी भारत के पहाड़ी पट्टी मेघालय मूल रूप से किसका हिस्सा है? ये असम का है। कंचनजंगा विश्व में तीसरी और सबसे बड़ी पर्वत किस सीमा पर स्थित है? कंचनजंगा भारत और नेपाल की सीमा पर, ठीक है। रॉकी पर्वत किस देश की सर्वोच्च चोटी है? ये अमेरिका की है। ये एक, ये कह लो कि आ, हमारे आसपास से थोड़ा सा दूर का क्वेश्चन पूछ लिया ये हमसे, ठीक है। उसके बाद है कुंभलगढ़ की पहाड़ियाँ किस राज्य में है? ये राजस्थान में है। कंचनजंगा विश्व की तीसरी सबसे ऊंची चोटी है। यह सिक्किम और किस देश की सीमा पर स्थित है? ये सिक्किम और नेपाल की सीमा पर स्थित है। भारत का सिक्किम स्टेट और नेपाल देश। माउंट गिरनार गुजरात के कौन से ज़िले में स्थित है? ये जूनागढ़ में स्थित है, ठीक है। जोंग सोंग चोटी किस राज्य में स्थित है? ये सिक्किम में जो है आपको जोन चोंग जो है चोटी आपको देखने को मिलती है। हिमालय की धौलागिरी शिखर जो है, धौलागिरी, हिमालय का धौलागिरी शिखर जो है उसकी ऊंचाई कितनी है? इक्यासी सौ सड़सठ मीटर। ये स्टेनोग्राफर 2013 का क्वेश्चन है। कौन सी पर्वत श्रृंखला होशंगाबाद में स्थित है? सतपुड़ा, ठीक है। अब ये बताने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए ये सतपुड़ा कहाँ पे है, होशंगाबाद श्रृंखला कहाँ पे है, ये क्वेश्चन कहाँ का है, ठीक है। उत्तराखंड की सर्वोच्च चोटी नंदा देवी। झुमरी तलैया और मंदार पहाड़ियाँ ये झारखंड में आपको देखने को मिलेंगी। जनपद में नंदा देवी शिखर कहाँ पे है? चामोली में है और ये यूके में है। उत्तराखंड भाई यूनाइटेड किंगडम नहीं है। हिमालय की सबसे ऊंची चोटी के टू गॉडविन ऑस्टिन। कंचनजंगा कहाँ पे है? सिक्किम में है। अरा अराकान योमा पर्वत श्रृंखला किस देश में है? ये म्यांमार में है। सरामती पर्वत श्रृंखला पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी नागा पहाड़ियाँ। नल्लमल्ला पर्वत श्रृंखला ये आपको आंध्र प्रदेश में देखने को मिलेगी। माउंट किलिमंजारो अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है जो किस देश में? आ, देखो कंफ्यूजन क्रिएट कर दिया मैंने खुद ही। देखो माउंट किलिमंजारो है सबसे ऊंची चोटी अफ्रीका महाद्वीप की, ठीक है, और ये कौन से देश में है? ये तंजानिया में है, ठीक है। इस तरीके से कहना चाहता था मैं भारत को, बात को। ड्रैकन्सबर्ग पर्वत, ये पर्वत है, ये किस देश में है? ये दक्षिण अफ्रीका में आपको देखने को मिलेगा। और ये आपके कुछ क्वेश्चंस हैं, समथिंग थर्टी टू क्वेश्चंस हैं, आप इनको भी रिवाइज कर सकते हो। फिर मेरे पास एक कमेंट आया था और वो जो मेरा मित्र है वो पूछना चाह रहा था कि सर ये बुक कौन सी है, ठीक है, क्योंकि मैंने इसको कवर किया हुआ है। अभी मैं उस कवर को फाड़ूंगा तो आप भी समझो कि अच्छा नहीं लगेगा। देखो मैं इसके बारे में थोड़ी सी डिटेलिंग बता देता हूँ। इसका नाम है static GK by Ashutosh Shukla, ठीक है। बुक का जो कवर है ना वो ब्लू कलर का है, ठीक है, वो ब्लू कलर का है। और क्या है, आ, और क्या है इसमें, आ, मैं जो आपको ख़ास बात बताना चाह रहा था, हाँ हमारी पिनेकल पब्लिकेशन नहीं आती है, जो ब्लू कलर पिनेकल पब्लिकेशन का होता है, सेम उसी तरीके की दिखने की ये बुक है। इस बुक का इतना डिस्क्रिप्शन मेरे हिसाब से ठीक है। बाद में वीडियो रिकॉर्ड करने के बाद मैं देखूंगा नेट पे ये बुक मिल जाएगी तो उसका फ़ोटो मैं यहाँ पे आपको साइड में लगा दूंगा, ठीक है। तो thanks for watching, thank you so much. Channel को शेयर कर दो, ठीक है, क्योंकि सब्सक्राइबर आप देख रहे हो अंडर 200 हैं, ओनली 200। शेयर कर दो और कमेंट कर दो प्यारा सा, लाइक कर दो वीडियो को, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ठीक है, सब्सक्राइब कर दो चैनल को। और पीडीएफ के लिए आपको क्या करना है, बुक के लिए भी बता दिया मैंने, और पीडीएफ के लिए आपको skill iq नाम के टेलीग्राम चैनल पे जाना है, और सेम वीडियो आपको जो है फेसबुक पे देखने को भी मिलेगी, ठीक है, और सब जगह आपको देखने को मिलेगी। तो thanks for watching, thank you, thank you so much. हाँ, उससे पहले नेक्स्ट जो टॉपिक होगा हमारा लेक्स से रिलेटेड हमारा जो है नेक्स्ट टॉपिक होगा। Thank you, thank you so much. मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक में। Thank you, thank you so much. Keep supporting us and have a nice day.